जीडीपी के उत्साहजनक आंकड़ों के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 2023-24 की तीसरी तिमाही में 8.4 प्रतिशत की मजबूत जीडीपी वृद्धि भारतीय अर्थव्यवस्था की शक्ति और क्षमता को प्रदर्शित करती है। मोदी ने एक्स पर पोस्ट कर लिखा, तेज आर्थिक विकास को लेकर हमारे प्रयास जारी रहेंगे, जिससे 140 करोड़ भारतीयों को बेहतर जीवन जीने और एक विकसित भारत बनाने में मदद मिलेगी। यानी कि देखें तो आम चुनाव से पहले ये बीजेपी के लिए बूस्टर डोज है।
जीवन जीने और एक विकसित भारत बनाने में मदद मिलेगी। वहीं मुख्य आर्थिक सलाह
बूमिंग क्रेडिट ग्रोथ, जब दुनिया के जाने माने अर्थव्यवस्था में यूएस जैसे इकोनॉमीज में उनके बैंक्स फेल हो रहे हैं, हमारे बैंक्स, हमारा financial sector is amongst the strongest in the world. It is inclusive, it is affording credit to startups, entrepreneurs और NPAs decadal low of 3.9%. Next. तो बहुत ही deep positive transformation of economy under Prime Minister Narendra Modi ji सरकार, फ्रजाइल 5 टू टॉप 5 जैसे मैंने कहा, poised to be in the top 3 fastest growing economy in the world for several years. और हाल ही में एक Nobel Prize economic Nobel Prize winner Michael Spence ने कहा कि देश Bharat का डिजिटल इकोनॉमी जो है दुनिया के सबसे अच्छा, सबसे बड़ा, सबसे इफेक्टिव डिजिटल इकोनॉमी है। और बैंकिंग सिस्टम, और जैसे मैंने कहा, बहुत ही एक strong financial sector Narendra Modi ji ने खड़ा करके,
कर रहे हैं। हमें लगता है कि सरकार द्वारा किए जा रहे पूंजीगत खर्च का फायदा अर्थव्यवस्था को मिल रहा है और इसमें तेज गति जारी है।
स्टार्टअप भी उभरे हैं, एफडीआई भी हुआ है और सरकार के रिसोर्सेज के साथ ये ग्रोइंग इकोनॉमी का एक डायरेक्ट इंप्लीकेशन है कि सरकार के पास स्पेंडिंग कैपेसिटी इंक्रीज हुआ है। आप जानते ही हैं कि हम रिकॉर्ड नंबर्स पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, 11 लाख करोड़ के कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, 25 करोड़ लोगों को मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, 34 लाख लोगों के डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हुआ है, 11 लाख 11 करोड़ हाउस होल्ड्स पिछले 3 साल में tap water, safe tap water उनको मिलने को मिला है। और ऐसे सारे स्टेटिस्टिक्स हैं जो डायरेक्टली एक कॉन्सिक्वेंस है, रिजल्ट है of a growing strong economy.